दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम अपनी class 6 science NCERT के chapter 6 की रीडिंग करेंगे, जो कि है Changes around us, और साथ ही दोस्तों उसको आपको एक्सप्लेन भी करेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे पिछले चैप्टर्स की वीडियो को नहीं देखा है तो आप उन्हें जाकर ज़रूर से देख लेना। और अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो सबसे पहले देखने को मिले और आप एक सक्सेसफुल पर्सन बने, तो आप जल्दी से इस वीडियो के नीचे जाकर subscribe बटन को प्रेस कर लीजिए और दोस्तों साथ ही आप दबा लीजिए इस बेल आइकन को, जिससे हम आप सभी के लिए जो भी नई वीडियो लेकर आए वह सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। सो, नमस्ते फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं bapu classes. So let's begin today's class. तो बच्चों, हमारा chapter 6 है Changes around us, मतलब कि हमारे आसपास क्या-क्या चीज़ें बदलती रहती हैं। What a fun would it be if you have suddenly get some magical powers to change things around you. What are the things you would want to change? You do not have magical powers, of course, but we can still change a few things around us, perhaps many things. Can you list a few things you can change around you with no magic involved? तो बच्चों, इसके अंदर हमें एक्सप्लेन करता है कि मानिए आपके पास मैजिकल पावर्स हैं तो आप बहुत सारी चीज़ों को अलग-अलग चीज़ के अंदर चेंज कर सकते हैं। पर क्या अगर आपके पास मैजिकल पावर ना हो तब भी आप किसी चीज़ को दूसरी चीज़ के अंदर चेंज कर सकते हैं? अगर आप कर सकते हैं तो उनको सोचिए। तो चलिए अब आगे स्टडी कर लेते हैं। Many changes are taking place around us on their own. In the fields, the crop changes from time to time. Sometimes leaves fall from trees, changes color and dry out. The flower bloom and then wither away. तो दोस्तों, इसके अंदर हमें समझाने की कोशिश करता है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे चेंजेस हैं जो खुद से होते रहते हैं। जैसे हमारे खेतों के अंदर हमारी जो फसलें होती हैं वो खुद से उगती रहती हैं। ऐसे जो पेड़ों के पत्ते होते हैं वो सूख जाते हैं, फिर खुद से गिर जाते हैं। ऐसे दोस्तों जो हमारे फूल वगैरह होते हैं वो खुद से खिल जाते हैं। Are any changes happening in our body? तो क्या दोस्तों आप बता सकते हैं ऐसे कोई चेंज हमारी बॉडी के अंदर भी होते हैं? Your nails grows, your hair grows, you grow taller and your weight increases as you grow. तो दोस्तों हमारी बॉडी के अंदर हमारे नेल, हमारे नाखून बड़े होते हैं, हमारे हेयर भी बड़े होते हैं, ऐसे ही हमारा वेट भी बढ़ता है और हम भी बड़े होते हैं। Did you realize earlier that so many changes are taking place around you all the time? तो दोस्तों इससे हमें ये बात समझ में आती है कि हमारे आसपास बहुत सारे चेंजेस होते रहते हैं अपने आप से और सभी टाइम।
Can some of the changes be group together? क्या हम इन चेंजेस को एक दूसरे के साथ ग्रुप में रख सकते हैं? तो चलिए इसे स्टडी कर लेते हैं। How can we group various changes? It might help if we find some similarities between them. तो दोस्तों इसके अंदर हमें समझाना चाहता है कि हम उन्हें तभी ग्रुप के अंदर कर सकते हैं जब उनके अंदर कुछ सिमिलैरिटीज़ हों। तो चलिए अब हमारे नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं जो कि है can all changes always be reversed. मतलब कि हमने किसी ऑब्जेक्ट की या किसी चीज़ की शेप को चेंज कर दिया तो हम क्या दोबारा से उसकी पहले वाली शेप बना सकते हैं? तो चलिए इसके लिए हमारी एक्टिविटीज़ को डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है एक्टिविटी 1। तो इसके अंदर बोलता है take a balloon and blow it, take care that it does not burst. The shape and size of the balloon have changed as shown in figure 6.1. Now let the air escape the balloon. तो दोस्तों इसके अंदर हमें बोलता है कि आप एक बैलून लीजिए और ऐसे उसको फुलाइए, बट आपका वो फटना नहीं चाहिए, और फिर थोड़े टाइम के बाद उसकी हवा को उसके अंदर से वापस से निकाल दीजिए। तो चलिए अब नेक्स्ट एक्टिविटी को देखते हैं जो कि है एक्टिविटी 2। तो ये हमें बोलती है take a piece of paper and fold it as shown in figure 6.2. You can change the sheet of paper into a toy aeroplane. You may have lots of fun in flying this plane. Once you are tired of it, unfold the paper again. तो दोस्तों इसके अंदर हमें बोलता है कि आप एक पेपर लीजिए, उसे फोल्ड करके उसका ये एरोप्लेन बनाइए, उसके साथ आप खेलिए कुछ टाइम, उसके बाद दोबारा से इसको खोल के वापस से आपका सिंपल पेपर बना दीजिए। तो चलिए अब नेक्स्ट एक्टिविटी को डिस्कस करते हैं जो कि हमारी एक्टिविटी 3 है। Take some dough and make a ball. Try to roll out a roti. Maybe you are not happy with its shape and wish to change it back into a ball dough again. तो दोस्तों इसके अंदर हमें बोलता है कि आप गीला आटा लीजिए और उससे अपनी रोटी बनाइए, तो आपको उसकी शेप अजीब और गरीब लगेगी, तो आप उसे दोबारा से उसकी एक बॉल बनाना चाहेंगे, तो दोबारा से उसको फोल्ड करके उसकी एक बॉल को बना दीजिए। तो चलिए अब देखते हैं इन एक्टिविटीज़ से हमें क्या बात समझ में आती है। Now think about the three changes you observe in activity 1, 2 and 3. What do they have in common? Was it possible to get back the balloon back to its original shape and size? Was the size of paper same as before after making the aeroplane? Was it possible to get back the ball of dough again? What do you conclude? If each of the three activities, is it possible to get back the materials which we have started our activity? If the answer is yes, it means that the changes occur in these activities can be reversed. Now let us repeat the same activity with a difference.
तो दोस्तों इससे हमें ये बात समझ में आती है कि जब हमने अपनी एक्टिविटी 1, 2 एंड 3 को किया, जैसे एक्टिविटी 1 के अंदर हमने अपने बैलून को फुलाया तो वो बाद में उसकी वापस से जो पहले वाली शेप थी उसके अंदर आ गया। ऐसे एक्टिविटी 2 के अंदर जब हमने अपने पेपर को फोल्ड करके अपना प्लेन बनाया तो वापस में जब हमने उसे अनफोल्ड किया तो वापस से वही पेपर हमें मिल गया। ऐसी एक्टिविटी 3 के अंदर हमने जब गीले आटे से अपनी रोटी को बनाया और बाद में उस रोटी को फोल्ड कर दिया तो हमें वही अपना गीला आटा दोबारा से मिल गया। तो इनसे हमें ये बात समझ में आती है कि इन सभी एक्टिविटीज़ के अंदर हमने उन मटेरियल्स को डिस्कस किया जो कि हमारे रिवर्स हैं, मतलब कि हमने जो चेंज तो उनके अंदर लाया बट वो दोबारा से रिवर्स हो सकते हैं, हमें पहले वाला मटेरियल मिल सकता है। बट अब हम इन्हीं एक्टिविटीज़ को थोड़ा डिफरेंट तरीके से डिस्कस करेंगे जिससे हमें ये पता लगेगा कि हम उन्हें चेंज नहीं कर सकते उनके पहले वाली फॉर्म में। तो उसके लिए हमारे पास एक्टिविटी 4 गिवन है, तो चलिए उसे डिस्कस कर लेते हैं। Take the same balloon which you used in activity 1, blow it to its full size, tie its mouth with a string tightly, prick it with the pointy tip of your pencil, oops it burst. तो दोस्तों इसके अंदर हमें समझाता है कि जो हमने अपनी एक्टिविटी 1 के अंदर बैलून लिया था आप उसे दोबारा से लीजिए और फुलाइए, फिर अपनी पेंसिल की जो पैनी आपकी निब होती है उसको लीजिए और उसे बैलून के ऊपर मार दीजिए। तो इससे क्या हो गया, हो आपका गुब्बारा फट गया। तो चलिए अब एक्टिविटी 5 को डिस्कस करते हैं। Take the same piece of paper which you used in activity 1, draw an aeroplane on it and cut it outline figure 6.4. तो दोस्तों इसके अंदर हमें बोलता है कि जो हमने अपनी एक्टिविटी 2 के अंदर पेपर लिया था ना, आप उसे दोबारा से लीजिए और उसके ऊपर पेंसिल से ऐसा एक एरोप्लेन बना दीजिए। फिर एक कैंची लीजिए और उसके साथ उसे काट के बाहर निकाल दीजिए। तो चलिए अब एक्टिविटी नेक्स्ट को डिस्कस करते हैं जो कि है 6। Roll out a roti from the bowl of dough against and bake it on a tawa. तो दोस्तों इसके अंदर हमें बोलता है कि जो हमारा गीला आटा था ना, उससे आप एक रोटी बनाइए और फिर उसको बेल के और फिर उसको तवे के ऊपर सेक के और अपनी एक पकी हुई रोटी तैयार कर लीजिए। तो चलिए अब आगे स्टडी करके देखते हैं हमें इन एक्टिविटीज़ से क्या बात समझ में आती है। Suppose you are asked the same 3 questions which you answered after activity 3. What would your answer be now? We see that the changes which have occurs in activity 4, 5 and 6 cannot be reversed. तो दोस्तों अगर आपसे अब वही सेम क्वेश्चन पूछें जो हमने एक्टिविटी 3 के बाद पूछा था, मतलब कि क्या अब हम इन्हें रिवर्स कर सकते हैं, मतलब कि इनसे जो इनकी पुराने वाली फॉर्म थी वो बना सकते हैं, तो अब आपका आंसर होगा नहीं। You use a pencil and a eraser with repeat use.
Their shape and size changes, can we reverse this change? तो दोस्तों ऐसे ही आप इस प्रोसेस की जगह काम कीजिए, अपनी पेंसिल ले लीजिए, इरेजर लीजिए, ले लीजिए। आप उनसे जब कभी लिखते हैं या अपने इरेजर से उसको इरेज करते हैं तो उनका साइज़ डिक्रीज़ हो जाता है। तो क्या आप उससे दोबारा इरेजर बना सकते हैं जो आपकी पहले वाली थी, या दोबारा उस पेंसिल को बड़ा कर सकते हैं जितनी बड़ी वो पहले स्टार्टिंग में थी जब आप लेके आए थे। You must have seen a potter working on his wheel. He shape a lump of clay into a pot. Can this change be reversed? तो दोस्तों ऐसे ही आपने कभी किसी कुम्हार को घड़ा बनाते हुए देखा होगा। जब वो कच्ची मिट्टी का घड़ा बनाता है, स्टार्टिंग में उसने अभी पकाया नहीं है, तो आप उसे रिवर्स कर सकते हैं easily. The pot is oven, now can this change reversed? अगर वो उसे पका देगा अपनी आग के अंदर तब भी क्या आप उसे रिवर्स कर पाएंगे? नहीं, तब नहीं कर पाएंगे। Some common changes are given in table 1.6. Which of these change do you think can be reversed? तो दोस्तों इसके अंदर हमें ये बात समझाने की कोशिश करता है कि हमारे पास ये टेबल गिवन है और इसके अंदर हमें कुछ चेंजेस बताए गए हैं। हमें इस टेबल को पढ़ के सिर्फ इतना बताना है कि ये चेंजेस हमारे रिवर्स हो सकते हैं, यस, अगर नहीं हो सकते तो नो। तो चलिए हमारा सबसे पहला ही देख लेते हैं, raw egg to boiled egg. हमारा जो कच्चा अंडा था हमने उसे पका दिया, तो हम क्या उसे अब दोबारा कच्चा अंडा बना सकते हैं? तो इसका आंसर होगा नो। तो दोस्तों ऐसे ही आपको ये पूरी टेबल फिल करनी है, तो आप इसे ज़रूर से कर लेंगे, मुझे पूरा विश्वास है आप सभी के ऊपर। तो चलिए अब आगे स्टडी कर लेते हैं। We find that one way we can group changes is to see if they can be reversed. तो दोस्तों इसके अंदर हमें ये बात समझाता है कि जो हमने पहले डिस्कस किया था ना कि हम अपने जो आसपास चेंज हो रहे हैं उनको किसी ग्रुप के अंदर रख सकते हैं, तो यहाँ पे हमें एक ग्रुप तो समझ में आ गया, मतलब कि जो मटेरियल हमारे रिवर्स हो सकते हैं हम उनका एक ग्रुप बना सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं जो कि है could there be other ways to bring a change. क्या हमारे पास कोई दूसरा रास्ता भी है जिससे हम चीज़ों के अंदर चेंज ला सकते हैं? तो चलिए इसे स्टडी कर लेते हैं। We all have seen the tools which are used to dig the soil. Have you ever seen how the iron blade in these tools is fixed to the wooden handle? The iron blade of these tools has a ring in which the wooden handle is fixed. Normally the ring is slightly smaller in size than the wooden handle. To fix the handle, the ring is heated and it becomes slightly larger in size, expands. Now the handle easily fit the ring. When the ring closed down, its contract and fit tightly on the handle. तो दोस्तों इसके अंदर हमें ये बात समझाना चाहता है, जैसे कि यहाँ पे हमारे पास दिखाया गया है, मतलब कि जब हम अपने आयरन के किसी अपना औजार के अंदर वुड की ये डालते हैं तो ये हमारी थोड़ी मोटी होती है और ये होल हमारा थोड़ा मतलब भीड़ा होता है। तो हम क्या करते हैं, इसको हीट देते हैं। हीट देने से दोस्तों हमारा जो आयरन होता है वो थोड़ा एक्सपेंड हो जाता है। फिर उसके अंदर हमारा जो ये है हम इसे ऐसे फिक्स कर देते हैं और कुछ टाइम के बाद जब ये दोबारा से ठंडा हो जाता है तो वो हमारा दोबारा से भीड़ा हो जाता है जब जो उसका पहले साइज़ था। इससे वो यहाँ पे टाइटली फिक्स हो जाता है, फिर वो वहाँ से नहीं हट पाता। तो इससे हमें बस यही बात समझाना चाहता है। तो चलिए अब आगे स्टडी कर लेते हैं। Such a change is also for fixing the metal of rim on a wooden wheel for a cart made shown in figure 6.7। Again the metal rim is made slightly smaller than the wooden wheel. On heating the rim expands and fit onto the wheel. Cold water is then poured over the rim with contrasts and fits tightly onto the wheel. तो दोस्तों इसके अंदर भी हमें यही बात समझाता है कि जैसे हमारे पास यहाँ पे एक व्हील दिखाया गया है और इसके ऊपर ये हमारी जो मेटल की दिखाई गई है, हम इसे कैसे फिक्स करते हैं। तो हम क्या करते हैं, जो हमारा व्हील होता है ना, ये थोड़ा इतने बड़े साइज का होता है और जो हमारी मेटल की होती है थोड़े इतने साइज की होती है, इसे हल्की सी छोटी होती है। हम क्या करते हैं, इसको हीट कर देते हैं, मेटल वाली को इसको हीट कर देते हैं। हीट करने के बाद क्या होता है, थोड़ी सी एक्सपेंड करता है हमारा आयरन। तो यहाँ पे एक्सपेंड हो गया और इसके साइज का हो गया। तो हम इसके ऊपर इसे लगा देते हैं यहाँ पे, और लगाने के बाद इसके ऊपर ठंडा पानी डाल देते हैं। अगर हम इसे ठंडा पानी इसके ऊपर डाल देंगे तो फिर क्या होगा, ये कुछ टाइम के बाद ऑटोमेटिकली जो पहले इसका साइज़ था वही साइज़ दोबारा से ले लेगी और इसके ऊपर टाइटली फिक्स हो जाएगी, मतलब कि अब वो इसके ऊपर से ईजिली नहीं हट पाएगी। ऐसी प्रोसेस हमने दोस्तों यहाँ पे की थी इनके साथ में, और ऐसी ही हमने अपने व्हील के साथ में की। तो आपको मैं उम्मीद करता हूँ ये दोनों प्रोसेस बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी, और अगर आपको समझ में नहीं आई है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, बिकॉज ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको दोबारा से समझा दूंगा। तो चलिए अब आगे डिस्कस करते हैं। When we heat water in a pan, it becomes to boil after some time. If we continue to heat further, the quantity of water in the pan begin to decrease. तो दोस्तों इसके अंदर बोलता है कि हमने एक पैन लिया और उसके अंदर वाटर डाल दिया। अब हम उसे हीट दे रहे हैं। अगर हम उसे हीट दे रहे हैं तो फिर क्या होगा, कुछ टाइम के बाद वो वाटर हमारा गर्म हो जाएगा। अगर हम उसे तब भी हीट देते रहेंगे तो उसके वेपर बन जाएंगे, जो कि हमने पहले डिस्कस किया था, एवापोरेशन प्रोसेस हो जाएगी, वाटर मतलब कि हमारा उड़ जाएगा। तो इससे क्या होगा, बेसिकली हमारा वाटर इस पैन के अंदर से डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि इसके अंदर से कम होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए अब आगे डिस्कस कर लेते हैं। The water changes into vapour it according activity 7 5. You have observed that water vapor gets changed into liquid water when it cooled.
We all have noticed melting of ice. Ice melts when it is heated. Water does it change into? It is possible to change this water back to ice. Let us observe some changes. तो दोस्तों उसके बाद हमें समझाता है कि जैसे हमने इससे पहले वाले चैप्टर में या उससे पहले वाले में डिस्कस किया था, अगर जो हमारे वेपर बन गए हम उन्हें दोबारा से ठंडा कर देंगे एक प्लेट या फिर उसके ऊपर आइस वगैरह डाल के, तो दोबारा से वो ठंडा होके हमारा पानी बन जाएगा। तो दोस्तों ये प्रोसेस हमारी कंडेंसेशन थी। ऐसे दोस्तों जब हम अपनी बर्फ़ को हीट करते हैं तो उसका पानी बन जाता है, ऐसे जब हम उसको ठंडा कर देते हैं तो उसकी दोबारा से बर्फ़ बन जाती है। तो चलिए इसको ऑब्जर्व करते हैं हमारे आगे बढ़ के। लेकिन उससे पहले बोजो हमें बताता है, has often notice that road construction workers heated a black material tar for repairing a road. He wants to know whether the change caused in tar by heating can be reversed. तो दोस्तों बोजो हम सभी को बताता है कि उसने एक रोड कंस्ट्रक्शन का काम देखा, उसके ऊपर आपने भी कभी देखा हो तो वो ब्लैक ब्लैक मटेरियल की एक लिक्विड सी डालते हैं, तो उस लिक्विड को हम तार बोलते हैं। तो बोजो पूछता है कि उसे हम हीट करके रोड के ऊपर डाल देते हैं, तो क्या दोबारा से जब वो ठंडा होगा तो उसके पहले वाली फॉर्म में आ जाएगा, मतलब कि रिवर्स हो जाएगा? तो जी हाँ दोस्तों, वो बिल्कुल रिवर्स हो जाएगा और वो हमारे रोड को एक मजबूती भी देगा। तो चलिए अब आगे स्टडी कर लेते हैं। Paheli wants to know if you have ever seen a blacksmith making some tools. How does a blacksmith change a piece of iron into different tools? A piece of iron is heated till it becomes red hot. It then became soft, is beaten into desired shape. What changes has taken place in iron on being heated? तो दोस्तों इसके अंदर पहेली हमें पूछती है, क्या कभी आपने किसी लोहार को कोई मेटल की चीज़ बनाते हुए देखा है? तो वो क्या करते हैं, सबसे पहले मेटल को हीट करते रहते हैं जब तक कि वो हमारा रेड नहीं होता। जैसे हमारा ये पोर्शन रेड हो गया, फिर उसको हथौड़ी या फिर किसी और चीज़ से पीट पीट के उसकी शेप बना देते हैं जो भी उनको चाहिए होती है उनके काम के लिए। ऐसे ही दोस्तों वो आयरन के टूल बनाते हैं। तो चलिए अब आगे स्टडी कर लेते हैं क्या लिखा है। तो प्यारे बच्चों अब बात आती है एक्टिविटी 7 की। Take a small candle and measure its length with a scale. Now fix it at a suitable place and light it. Let it burn for some time. Now blow out the candle and measure its length again. तो दोस्तों इसके अंदर हमें बोलता है कि आप एक प्लेस पे कैंडल को आराम से रख दीजिए और साथ में क्या कीजिए, उसकी जो लेंथ है ना उसको स्केल से मेज़र कर लीजिए। स्केल से मेज़र करने के बाद आप उसके ऊपर ये फायर को सेट कर दीजिए, मतलब कि उसके ऊपर आग जला दीजिए। फिर कुछ टाइम तक उसे जलने दीजिए और फिर दोबारा उसे स्केल से मेज़र कीजिए, तो आपको क्या मिलता है। तो चलिए अब आगे डिस्कस करते हैं इससे हमें क्या बात समझ में आने वाली है।
Can the change in the length of the candle be reversed? तो दोस्तों इसके अंदर हमें बोलता है क्या आपको लगता है कि अब जो हमारी कैंडल की लेंथ घट गई है हम उसे दोबारा से रिवर्स कर सकते हैं? If we were to take some wax in a pan and heat it, can this change be reversed? अगर दोस्तों ऐसे ही हम एक पैन के अंदर थोड़ी बहुत वैक्स रख दें, मतलब कि जो हमारा मोम होता है, हम क्या उसे दोबारा जलाकर उसे दोबारा उसकी फॉर्म में पहले वाली लेके आ सकते हैं? तो जी नहीं दोस्तों, एक बार जब हमारी कैंडल बर्न हो गई और अपनी गैसेस फॉर्म में उसका वैक्स चेंज हो गया तो हम उसे दोबारा से कैंडल में नहीं बना सकते। ऐसे ही दोस्तों जब हमारी वैक्स एवापोरेट हो गई, मतलब गैसेस फॉर्म में चेंज हो गई, तो हम उसके गैसेस से दोबारा उसको रिवर्स नहीं कर सकते। तो चलिए अब आगे स्टडी कर लेते हैं। Repeat activity 7 with an incense stick. Wait till it burn away completely. What are the changes that occur in the incense stick? The stick burn to produce some new material. These are ash and some gases. We cannot see these gases but sense them due to their pleasant smell. Can this change be reversed? तो दोस्तों इसके अंदर हमें ये बात समझाता है कि आप अपनी अगरबत्ती लीजिए और उसको जला दीजिए और आप जब तक वेट कीजिए जब तक कि वो पूरी नहीं जलती, तो उससे हमें दो चीज़ें मिलेंगी। एक तो उसका ऐश जो कि उसकी राख होगी वो मिलेगी, और दूसरी चीज़ हमें मिलेगी उसकी सुगंध, जबकि हम सुगंध को देख नहीं सकते, बस उसे महसूस कर सकते हैं। तो क्या आप दोबारा से इसको रिवर्स कर सकते हैं, मतलब कि उसकी सुगंध से और उसकी राख से दोबारा से अगरबत्ती बना सकते हैं? तो जी नहीं दोस्तों। And what about the changes that occur in matchsticks you use to lightening the candle or incense stick? तो दोस्तों ऐसा ही माचिस के बारे में आपका क्या ख्याल है, जिससे कि हम अपनी मोमबत्ती और अगरबत्ती को जलाते हैं, क्या उसे भी हम रिवर्स कर सकते हैं? तो जी नहीं दोस्तों, हम अपनी माचिस की जो तिल्ली होती है उसको भी रिवर्स नहीं कर सकते। तो चलिए अब आगे स्टडी कर लेते हैं। So far we have discussed the changes occurring in a given object or its material. What about the changes that occur when two substances are mixed together? तो दोस्तों इसके अंदर हमें समझाता है कि अब तक हमने डिस्कस किया मटेरियल्स के अंदर चेंज होता है, ऑब्जेक्ट्स के अंदर चेंज होता है, बट हमने अभी तक ये डिस्कस नहीं किया है कि जब हम किसी दो मटेरियल्स को एक दूसरे के साथ मिला देते हैं तो तब क्या चेंज होता है। तो चलिए अब इसे डिस्कस करते हैं। In chapter 4 we dissolve the salt in water. Do you think a change occur in salt और इन वाटर? तो दोस्तों इसके अंदर बोलता है जैसे कि हमने अपने चैप्टर 4 के अंदर अपने पानी के अंदर नमक को मिला दिया था, तो क्या आपको लगता है कि इससे उनके अंदर कोई चेंज हुआ? Is it possible to reverse this change? और क्या ये पॉसिबल है कि हम उससे दोबारा नमक और पानी को अलग-अलग कर पाएँ? तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल पॉसिबल है, हमने उसी चैप्टर के अंदर डिस्कस किया था।
Wait, in chapter 5 we learned how to separate salt from its solution in water. So can we say that changes due to dissolving salt in water be reversed? तो जी हाँ दोस्तों, हम बिल्कुल कह सकते हैं। इसके अंदर हमसे यही पूछता है कि हम क्या कह सकते हैं कि ये चेंज हमारा रिवर्स हो सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल रिवर्स हो सकता है। जैसे कि हमने उस चैप्टर के अंदर डिस्कस किया था कि हम अपने वाटर को हीट कर देंगे, वो एवापोरेट हो जाएगा, हमारा साल्ट वहीं रह जाएगा, फिर हम उसको कंडेंस करके दोबारा से अपना पानी ले लेंगे। Paheli ask if you have ever seen curd being set. A small quantity of curd is added to warm milk. The milk is stirred and is set aside for few hours to warm place. In a few hours the milk change into curd. Can this change be reversed? तो दोस्तों उसके बाद हमें बोलता है कि जो हमारी दही है, आप थोड़ी सी वो दही लीजिए और जो हमारा गर्म दूध है उसके अंदर उसे डाल दीजिए और फिर एक काम कीजिए, उस दूध को थोड़ी जगह के लिए किसी गर्म जगह पे रख दीजिए और फिर कुछ टाइम के बाद देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा कि वो सारे दूध की आपकी दही बन चुकी है। तो क्या अब आप इसे रिवर्स कर सकते हैं, मतलब कि पहले जैसा इसका दूध बना सकते हैं? तो जी नहीं दोस्तों, ये हमारा पॉसिबल नहीं हो पाएगा। We find that a few ways to bring about changes in substance could be by heating or mixing it with some other substances. We also find that some changes can be reversed while some cannot be reversed. तो दोस्तों इसके अंदर हमें यही बताता है कि हमने देखा कि हम अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स या मटेरियल के अंदर चेंज ला सकते हैं, उनको हीट करके, उन्हें एक दूसरे के साथ मिलाकर। इनमें से कुछ चेंजेस तो हमारे रिवर्स हो सकते हैं और कुछ चेंजेस हमारे रिवर्स नहीं हो सकते। There must be many other ways of changing things around us. It is possible that some of them could be reversed. Thus, changes around us could be grouped as those that can be reversed or cannot be reversed. In higher classes, you will learn more about the ways in which changes can be made and ways these can be grouped. तो दोस्तों उसके बाद हमें बोलता है इससे हम अपने इन मटेरियल्स को दो ग्रुप के अंदर रख सकते हैं, एक तो वो जो कि रिवर्स हो सकते हैं, दूसरे वो जो कि रिवर्स नहीं हो सकते। और इनके बारे में अब ज़्यादा डिटेल में हम अपनी बड़ी क्लासों के अंदर पढ़ेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा, हम आपको वो बड़ी क्लासेस की वीडियो भी लाकर देंगे। तो चलिए अब जल्दी से इस चैप्टर को समराइज़ कर लेते हैं। Some changes can be reversed and some can not be reversed. तो सबसे पहले पॉइंट के अंदर यही बात बोलता है कि हमारे कुछ चेंजेस तो ऐसे होते हैं जो रिवर्स हो सकते हैं और कुछ चेंजेस ऐसे हैं जो कि रिवर्स नहीं हो सकते। A changes may occur by heating a substance और मिक्सिंग इट विद अदर। तो दोस्तों इसके अंदर यही बोलता है कि हम किसी सब्सटेंस को गर-, हीट दे के, मतलब कि उसको गर्म करके उसके अंदर चेंज ला सकते हैं। ऐसे ही हम किसी दो सब्सटेंस को एक दूसरे के साथ मिलाकर उनके अंदर तब भी चेंज ला सकते हैं। दोस्तों अगर आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिए। एंड यार 17,000 से भी ज़्यादा दोस्तों ने अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, सो आप भी देर मत कीजिए, जल्दी सब्सक्राइब कीजिए एंड इस वीडियो को फैला दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। साथ ही कमेंट बॉक्स में हमें अपने मन की बात लिख के जरूर बताइए। And say by heart, I am the student of bapu classes.